Friends, welcome back to our YouTube channel. मैं Pooja Dhillon KUK university की न्यू अपडेट्स के लिए मैं आज आप लोगों के साथ हूँ। KUK university का B.Ed का जो Result है वो अनाउंस कर दिया गया है, जो कल आप लोगों का Result आया था। इसके अंदर आपका एमए एजुकेशनल और बहुत सारे Result शामिल हैं, आप देख पा रहे हैं। जैसा कि ये आपकी यूनिवर्सिटी की न्यू वेबसाइट है, अगर आपको यहाँ से Result चेक करना है तो आप ऊपर दिए गए new dot K U K dot A C dot in result के ऊपर क्लिक कर सकते हैं और इसके बाद आपको आपका Result देखने को मिल जाएगा। बात करते हैं Result में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, बहुत सारे बच्चों के कॉल आ चुके हैं मुझे कि मैम मेरा ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है, मुझे ये चीज़ आ, समझ नहीं। पहले तो Result देख लेते हैं आप लोगों का Result जो है वो कैसा आया है, ठीक है। क्या आप लोगों के Result में प्रॉब्लम्स आई हैं जो बच्चों के कॉल्स इतने ज़्यादा आ रहे हैं। पहला है REP और दूसरा है RPR। मैं दोनों ही चीज़ों का मतलब आप लोगों को बताऊंगी, क्या आप लोगों का ये सॉल्यूशन है इसका, वो भी मैं आप लोगों को यहाँ बताने वाली हूँ। ये आपका Result है, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि बहुत सारे यहाँ अब्सेंट हैं, बहुत सारे रीअपियर हैं, बहुत सारे RPR हैं। RPR उन्हीं बच्चों का दिया गया है जिनके यहाँ नंबर नहीं शो किए गए हैं। जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं अब्सेंट है मोस्टली। REP यहाँ पर रीअपियर दिया गया है, फेल यहाँ पर बच्चों को किया गया है। ये आपको यहाँ दिख रहा है नंबर थर्टी फोर एफ यहाँ पर दिख रहा है, पंद्रह एफ यहाँ दिख रहा है और यहाँ थर्टी वन एफ यहाँ दिख रहा है। ये आपका फर्स्ट ईयर का Result है कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी का, जिसमें बच्चे कह रहे हैं हम बहुत अच्छा लिख कर आए थे बट हमारा Result अच्छा नहीं आया है, क्यों नहीं आया है, क्या रीज़न है, ये उनका यहाँ पर कहना है। आप यहाँ पर एक Result देख पा रहे हैं, ये किसी बच्चे का है जिसके अंदर ए बी एस एफ लिखा हुआ है सारे ही पेपरों में, एक पेपर को छोड़कर, जिसके अंदर उसके पेपर में 56 नंबर यहाँ पर शो किए गए हैं और लास्ट में वहाँ पर उसका eight nine one F C S यहाँ दिखाया गया है और REP इसको दिया गया है, मीन्स रीअपियर इसको दिया गया है। ये सारे आपके नंबर हैं। जिन बच्चों ने बोल रहे हैं 34 हमारे नंबर आए हैं, फिर हमें क्यों फेल किया गया है, ठीक है भाई। यहाँ पर आपका क्या होता है कि जो आपका नंबर होना चाहिए, थ्योरेटी का नंबर होना चाहिए, वो 32 होना चाहिए। विद आपका जो असेसमेंट नंबर जुड़ते हैं उनको जोड़कर 42 नंबर बनना चाहिए, जो कि आपका 36 ही बन रहा है या 34 बन रहा है, तो बिल्कुल आपका रीअपियर यहाँ माना जाएगा। 39 वाले भी रीअपियर में ही इंक्लूड किए जाएंगे, क्योंकि टोटल जो नंबर बनना है 42 बनना है आपके 80 में से, ठीक है, आपके 80 में से तो होने चाहिए 32 और आपके 100 में से होने चाहिए 42 नंबर, तब जाकर आप लोग पास होते हो। That's why यहाँ पर बहुत सारे बच्चों के मार्क्स में एफ लिखा गया है। तो जितने भी बच्चे ये हैं जो 34, 39 लेकर बैठे हैं, 28, 31 जिनके नंबर हैं, वो अपना रिवोल्यूशन का फॉर्म फिल करते हैं। जिन बच्चों के यहाँ पर 9 नंबर, 10 नंबर, 12 नंबर, 15 नंबर हैं, वो बच्चे रहने दें अपने फॉर्म को फिल करने को, क्योंकि ये बच्चे अगर फॉर्म फिल करते हैं रिवोल्यूशन का तो इनके लिए बेनिफिशियल है, बट ये बच्चे अगर फॉर्म फिल करते हैं तो ये इनके लिए बेनिफिशियल नहीं है। दूसरा चीज़, आप प्लीज़ अपना पेपर कंफर्म कीजिए कौन सा कितने नंबर का है। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं कि यहाँ 24 वाले पास हैं और यहाँ 10 9 वाले फेल हैं, तो ये पेपर कम का है, ये पेपर जो टोटल है वो कम का है भाई, और ये वाला पेपर जो है आपका टोटल इसका ज़्यादा है, मीन्स ये 100 मार्क्स का है, ये 50 मार्क्स का है। So please focus on that कि आपका कौन सा पेपर कितने नंबर का है। जैसे 805 हुआ पेपर कितने का था, 804 वाला कितने का है, 800, मतलब ये तीन पेपर आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं, ये तीन पेपर तो हैं 100 के, ठीक है, और ये हैं आपके 40-40 के, जो कि आपका सेकेंड ईयर के सब्जेक्ट्स होते हैं। फर्स्ट ईयर में और सेकेंड ईयर में जो सब्जेक्ट्स आपके KUK university के अलग-अलग होते हैं कि इनके फर्स्ट ईयर में भी 50 नंबर का पेपर दिया जाता है। तो 50 नंबर में जो बच्चे होंगे वो 24 में यहाँ पास दिखा रखे हैं, तो 24 इनका टोटल रहने वाला है जिसमें ये पास रहेंगे। आप यहाँ देख पा रहे हो 24 से नीचे किसी का भी नंबर यहाँ नहीं शो हो रहा है। 16, 15, 14, 18, 16, 11, 12 इन सभी पे रीअपियर दिया गया है और 24 वाले बच्चे पास हैं। मीन्स आप जो 50 नंबर का पेपर है उसमें 24 पे पास हैं, जो 100 नंबर का पेपर है उसमें 42 पर पास रहेंगे। सो प्लीज़ अपना Result अच्छे से चेक कीजिए। Result का लिंक मैं नीचे वीडियो में डाल दूंगी एंड प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। मैं मतलब बता देती हूँ आपको उन सभी चीज़ों का जो आपके पेपर्स में आप लोगों को देखने को मिली है। मैं आपको यहाँ दिखा देती हूँ। एक तो ये REP मिल रहा है, ठीक है, बहुत ज़्यादा देखने को, और एक नीचे आपको ये मिलेगा RPR, ठीक है। अब्सेंट का मतलब आप सभी को पता है, अब्सेंट मीन्स अब्सेंट होता है। और यहाँ किसी की यूएमसी वगैरह कुछ दी नहीं गई है, बाकी मैंने इतना पूरा Result चेक किया नहीं है अभी कि यूएमसी वगैरह है तो यूएमसी लिखा आएगा जिनका भी यूएमसी बना होगा। अदरवाइज़ अगर आपके यहाँ टोटल नंबर दिए गए हैं तो इसका मतलब ये है कि हाँ आप पास हैं टोटल नंबर दिए होने पर। सो आपको मतलब बता देती हूँ मैं। वीडियो अभी तक लाइक शेयर और सब्सक्राइब आपने चैनल को कर ही दिया होगा, नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए, क्योंकि हर एक अपडेट बहुत ही अच्छी तरीके से आप लोगों को दी जाएगी। ये कुछ आपके KUK university के रिजल्ट्स के अपडेट्स हैं कि आपका Result में अगर यूएमसी या आरएलयूएमसी सी आया है तो उसका मतलब होता है अनफेयर केस या डिसीजन is still pending, आपका जो डिसीजन है वो पेंडिंग है। और उसके बाद अगर आपका यहाँ पर जैसा दिख रहा है आर एल डी है तो Result लेट है आ, किसी मार्क्स या रोल नंबर की वजह से। सी एल लिखा है तो पेपर कैंसिल हो जाता है। आर एल ए है तो Result लेट है due to non available of marks में, मतलब आगे से नंबर आपके नहीं आए हैं। आप लोग मुझसे पूछ रहे हो RPR का मतलब क्या है, इसका मतलब होता है रजिस्ट्रेशन लो, मीन्स आपका अभी रजिस्ट्रेशन नंबर जारी नहीं किया गया है। इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको आपके जो कॉलेज है, ठीक है, आपके जो यूनिवर्सिटी है वहाँ पर जाकर Result ब्रांच में आपको रूम नंबर वन, टू और थ्री में जाकर संपर्क करना होगा, जो कि आपके डिटेल्स रखते हैं। वो आपका वहाँ से डिटेल को अपडेट करेंगे, then आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो जारी होगा। जैसे ही रजिस्ट्रेशन नंबर जारी होगा आपका Result आ जाएगा। अब्सेंट यानी आप सभी सब्जेक्ट्स में अब्सेंट हैं। आर पी एस का मतलब होता है कैंसल्ड या फिर आर एल विद हेल्ड, यानी प्रीवियस Result आपका स्टैंड कर रहा है। आर एल ई का मतलब है कि आप एलिजिबल ही नहीं थे बीएड करने के। आर एल डी का मतलब है Result लेट है ड्यू टू आपके जो मार्क्स और रोल नंबर हैं उनकी वजह से। आर एल एम डी मतलब होता है result late to dispute in marks, मतलब आपके नंबर अभी जारी नहीं किए गए हैं उसकी वजह से आपके आर एल है। आर पी एफ डी जहां अभी मैंने आपको दिखाया वहां है result pending fee defaulter D M C has been withheld as complete examination और any other fee has not be deposit by the student. इसके अंदर बच्चे द्वारा उसकी फीस नहीं भरी गई है, that's why उसका Result होल्ड पे रखा गया है। I hope आपको ये सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। करना क्या है अब आपको, जिन बच्चों का एफ आया है, ठीक है, या तो वो अपना रिवोल्यूशन का फॉर्म भर दें, या तो वो रिवोल्यूशन का फॉर्म भरेंगे या फिर वो रीअपियर का फॉर्म भरेंगे। रिवोल्यूशन का फॉर्म आपका एक दो दिन बाद जारी कर दिया जाएगा। रीअपियर के फॉर्म की जैसे ही अपडेट आएगी मैं चैनल पे आप लोगों को अपडेट कर दूंगी। दूसरी चीज़ भाई, आप लोगों को क्या करना है, अगर आपके 42 से लगभग 30 से ऊपर नंबर हैं तो बिल्कुल आप यहाँ रिवोल्यूशन भर दीजिए। 24 नंबर दूसरे पेपर में आपको चाहिए, अगर 24 से थोड़े बहुत कम है, जैसे 18, 19, 16 ये नंबर कम है तो हाँ बिल्कुल आप अपना रिवोल्यूशन भरिए। अदरवाइज़ आप अपना रिवोल्यूशन मत भरिएगा क्योंकि इतने ज़्यादा नंबर नहीं बढ़ेंगे। 30 से ऊपर वाले 100 वाले पेपर में भरेंगे और 18 या 16 से ऊपर वाले 50 नंबर वाले पेपर के अंदर रिवोल्यूशन भरेंगे। ये आप लोगों के लिए एक एडवाइस है क्योंकि मैं नहीं चाहती आप लोगों के ज़्यादा रुपए लगें, आप लोग फालतू में फॉर्म भरते रहें। रिवोल्यूशन का फॉर्म जो होता है तीन सौ चार सौ रुपये में फिल हो जाता है। रीअपियर का जो फॉर्म रहेगा वो आठ सौ नौ सौ बारह सौ ऐसी उनकी फ़ीस रहती है। डिपेंड करता है आप कौन से ईयर के एडमिशन हैं। So all the very best for your future and your upcoming results. All the very best. Please do like, share and subscribe my channel. Have a great day. Take care.